दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जो हमारा आज का मुद्दा है वो ये है कि फरीदाबाद की कई सीटों पर कांग्रेस और भाजपा से जुड़े नेताओं ने, जिनको पार्टियों ने टिक अधिकृत रूप से टिकट नहीं दिया है, उन्होंने अपने अपने आला कमान के खिलाफ विद्रोह का बिगुल बजा दिया है। और मैंने जैसा कि कहा, ये बात न केवल भाजपा में बल्कि कांग्रेस में भी समान रूप से है। दोनों पार्टियों में जो नाराज नेता हैं, दमदार नेता हैं, या वो पूर्व में विधायक रहे हैं और उनको अब टिकट नहीं मिला है और उन्होंने गुस्से में टिकट ना मिलने पर उन्होंने भी नामांकन पत्र दाखिल कर दिए। अब जो है, जो चल रहा है पर मतलब भाजपा और कांग्रेस में पर्दे के पीछे, कांग्रेस हाईकमान भी पूरी ताकत से जुट गया है कि जिन उम्मीदवारों ने कांग्रेस के अधिकृत उम्मीदवारों के खिलाफ पर्चा भर दिया है, नामांकन दाखिल कर दिया है, उनको कैसे मनाया जाए, रूठे हुओं को कैसे मनाया जाए, उनका नामांकन वापस कराया जाए और उनको अधिकृत उम्मीदवारों के हक में प्रचार करने और वोट डलवाने का काम लिया जाए। तो दोस्तों, मैं यहाँ कुछ स्थिति तो लगभग हर सीट पर है, लेकिन मैं कुछ मुख्य सीटों पर ये आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ ज़्यादा परेशानी होने वाली है। जैसे कि हम तिगांव सीट की बात करें तो दोस्तों, यहाँ से lalit nagar कांग्रेस के विधायक के रूप में जीतते रहे हैं और सबको उम्मीद थी कि तिगांव से कांग्रेस आला कमान lalit nagar को ही टिकट देगा, लेकिन दोस्तों ऐसा हो न सका। कांग्रेस आला कमान ने एक कहा जा सकता है कि अननोन से आदमी या उम्मीदवार रोहित नागर को वहाँ से अपना उम्मीदवार बनाया है, जिससे lalit nagar के समर्थकों में भारी रोष है और उन्होंने फूट फूट कर अपनी व्यथा अपने सैकड़ों समर्थकों के सामने बताई और कहा कि जिस तरीके से कांग्रेस आला कमान ने उनके सपनों को तोड़ा है, मुझे लंगड़ा कर दिया है, आप मेरा पाँव बने, आप मेरा शरीर बने, आप lalit nagar बने और जो मेरे साथ जो गलत काम किया गया, मेरी उम्मीदों पर पानी फेरा गया है, वो पूरे तिगांव क्षेत्र की जनता की उम्मीदों पर पानी फेरा गया है। इसलिए कांग्रेस आला कमान के इस फैसले को गलत साबित करने के लिए आप चाहो तो मैं नामांकन दाखिल करूं, तो समर्थकों ने उनको हाथ उठा दिए कि हाँ आप नामांकन दाखिल करिए और हम आपके साथ हैं। तो lalit nagar ने भी अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। वही स्थिति बल्लभगढ़ सीट पर है। sharda rathore पूरे जोर शोर से तैयारियों में लगी हुई थी। उनकी बल्लभगढ़ क्षेत्र पर अच्छी पकड़ है। वो राजपूत समाज से ताल्लुक़ रखती हैं और बल्लभगढ़ क्षेत्र में अच्छी खासी तादाद में राजपूत समाज रहता भी, अच्छी खासी प्रतिशत वोट भी है। वो दो दो बार कांग्रेस की सीट पर कांग्रेस को वहाँ से बल्लभगढ़ सीट को जिताकर दे भी चुकी हैं। लेकिन पूरी तैयारी होने के बावजूद sharda rathore का बल्लभगढ़ से टिकट काट दिया गया और एक नई युवा लड़की पराग शर्मा को उनकी जगह टिकट दे दिया गया, जो ब्राह्मण समाज से हैं। वही स्थिति बल्लभगढ़ में बन गई है। sharda rathore भी अपने समर्थकों के सामने रोई पीटी, आंसू बहाए, अपनी व्यथा सुनाई। तो बड़ी तादाद में उनके समर्थकों ने भी उनसे कहा कि आप बल्लभगढ़ से पर्चा भरें और हम आपको जिताएंगे। और sharda rathore ने भी वहाँ से पर्चा दाखिल कर दिया। अब आगे बढ़ते हैं। जो ये दो सीटें मैंने बताई, अब देखना यह है कि कांग्रेस हाईकमान क्या इनके विरोध को झेल पाएगा और यदि इन दोनों उम्मीदवारों ने, जो मजबूत उम्मीदवार हैं, यदि इन्होंने अपना फैसला वापस नहीं लिया, नामांकन वापस नहीं लिया, तो क्या कांग्रेस को इन दोनों सीटों पर मुसीबत का सामना करना नहीं पड़ेगा? इसीलिए जो हमारे पास जो खबरें छनकर आ रही हैं, हमारे सूत्र बता रहे हैं कि हाई कमान हर कीमत पर sharda rathore और lalit nagar को मनाने में जुट गया है और उनको बिठाने में पूरी ताकत लगा रहा है। तो दोस्तों, ये जो हमने आपको बताया कांग्रेस के दो उम्मीदवारों का या दो सीटों का, तिगांव और बल्लभगढ़ सीट। अब हम बात करते हैं कि बड़कल सीट, बड़कल सीट पर जो भाजपा के नेता हैं वहां पर भी कुछ विद्रोह की सी स्थिति दिखाई दी है। यहां पर सीमा त्रिखा जो सिटिंग एमएलए हैं वो प्रमुखता से अपना दबाव बनाए हुई थी भाजपा आला कमान पर कि तीसरी बार भी उन्हें ही टिकट दिया जाए, चूँकि वो दो बार जीत चुकी हैं और तीसरी बार भी वो सीट निकालने की स्थिति में हैं। लेकिन भाजपा आला कमान ने उनकी बात नहीं मानी और भाजपा आला कमान ने टिकट धनेश अदलखा को दिया, जो वो भी पार्षद रह चुके हैं। अब कुछ नेता तो सरेआम विरोध कर रहे हैं, कुछ अंदर खाने कर रहे हैं और वो मान रहे हैं कि भाई ये फैसला धनेश अदलखा के रूप में ठीक नहीं है। इस सीट से, बड़कल सीट से पंजाबी नेता श्याम सुंदर कपूर भी उम्मीदवारी जता रहे थे। उन्होंने भाजपा के कई कार्यक्रम भी करवाए थे और अच्छी खासी तादाद में उद्योगपतियों में भी उनका प्रभाव है। और कृष्णपाल गुर्जर को लोकसभा चुनाव जिताने में भी वो दावा करते हैं कि हमने कृष्णपाल को जिताने के लिए बड़कल सीट पर काफ़ी मेहनत की और उन्हें जितवाया। लेकिन जो धनेश अदलखा हैं, बड़कल क्षेत्र के निवासी भी नहीं हैं, वो बाहर के हैं और हमें टिकट ना देकर धनेश अदलखा को दे दिया गया।
उधर सीमा त्रिखा जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी स्थिति स्पष्ट की है कि जो आला कमान ने फैसला लिया है मैं उसे स्वीकार करती हूँ और पार्टी आगे भविष्य में जो मुझे कहेगी मैं वो करती रहूँगी और पार्टी के साथ वफादारी से काम करूँगी। माना यह भी जा रहा है कि धनेश अदलका जिनको अपना विरोधी मानते हैं या जो उनकी जीत में मतलब कांटा बन सकते हैं, उनको वो घर घर जाके मना रहे हैं, चाहे वो श्याम सुंदर कपूर हों या और जो संभावित नेता थे वो हों। और शायद उन्हें इस मामले में सफलता मिल भी रही है। इस मामले में श्याम सुंदर कपूर कहते हैं कि ये फैसला तो बहुत बढ़िया नहीं है आला कमान का, लेकिन हम भाजपा के वफादार सिपाही हैं और पार्टी को नुकसान पहुंचाने वाला कोई काम नहीं करेंगे और जो भी हमें आदेश मिलेगा हाईकमान से हम पार्टी के हक में वो काम करते रहेंगे। तो कहने का तात्पर्य ये है कि थोड़ा सा विद्रोह बड़खल सीट पर भी कुछ नेताओं ने सरेआम या अंदर खाने किया है। इसी तरीके से हम पहले भी कुछ वीडियो में बता चुके हैं कि पृथला सीट पर बड़ा घमासान है। जो अधिकृत उम्मीदवार बनाए गए हैं भाजपा के टेकचंद शर्मा, उसके खिलाफ भाजपा के ही नेता nayan pal rawat जो पूर्व में विदा मतलब सिटिंग एमएलए रहे हैं, उन्होंने बिगल बचा बन, मतलब बजा दिया है, उन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया है। और इसके अलावा जो deepak dagar थे, deepak dagar, वो भी एक मजबूत कैंडिडेट थे। पहले तो एक बार ऐसा लगा था कि उनके नाम की घोषणा हो चुकी है और वो भी पूरी तैयारी से तैयारी से थे। होने को तो और भी कई नेता हैं, लेकिन nayan pal rawat और deepak dagar का विरोध भाजपा आला कमान सह पाएगा या नहीं। और ये भी माना जा रहा है कि यदि deepak dagar और nayan pal rawat को भाजपा हाईकमान नहीं मना पाया तो भाजपा के अधिकृत उम्मीदवार टेकचंद शर्मा के लिए चुनाव जीतने में मुश्किलें हो सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, एनआईटी फरीदाबाद 86, यहाँ पर भी विद्रोह सरेआम हो रहा है। यहाँ से कहा तो ये भी जा रहा था कि भाई कृष्णपाल के लड़के जो पार्षद रहे हैं और सीनियर डिप्टी मेयर भी रहे हैं। वो चाहते थे कि भी उनके बेटे को यहाँ से टिकट मिले, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि इस मामले में कृष्णपाल जी का काफ़ी विरोध हुआ, उनकी बदनामी भी हुई, तो उसके चलते उन्होंने अपने हाथ पैर हाथ पीछे खींच लिए और देवेंद्र देवेंद्र के लिए वो इस सीट टिकट के लिए नहीं लड़े। लेकिन जब वो हट गए, जबकि पूरी उम्मीदवार थी कि इस सीट पर देवेंद्र चौधरी लड़ने जा रहे हैं, तो नगेंद्र भड़ाना जो पूर्व में यहाँ से विधायक रहे हैं एनआईटी से, उनको उन्होंने कहा था कि मेरी सीट जो है कृष्णपाल गुर्जर ने होल्ड पर रखा दी है, मेरा नाम पक्का था, पहले नंबर पर था और अपने बेटे को यहाँ से टिकट दिलाने के लिए मेरा टिकट वो कटवाना चाहते हैं। तो उन्होंने भी बिगुल बजा दिया भाजपा के खिलाफ पर चुनाव लड़ने का। हालांकि देवेंद्र चौधरी यहाँ से चुनाव नहीं लड़े, बावजूद इसके नगेंद्र भड़ाना को भी आला कमान ने टिकट नहीं दिया। और एक नए नाम जिसके बारे में बहुत कम लोगों को ही उम्मीद थी, सतीश फागना, जो पहले कांग्रेस में हुआ करते थे, उनके पिता जिले सिंह कांग्रेस के टिकट पर पार्षद भी जीते थे, लेकिन बाद में वो भाजपा में आ गए। जैसी कि रीत है, बहुत सारे लोग राजपूत होते हैं, सत्ता के साथ चलते हैं, तो कांग्रेस के हारने के बाद वो भाजपा में आ गए और यहाँ पर भाजपा के होकर रह गए और उसके लिए काम करने लगे। और उसका फ़ायदा भी सतीश फागना को एनआईटी फरीदाबाद सीट से टिकट के रूप में मिला है। अब जो उन्हें टिकट मिला है, हम ये तो नहीं कहते कि भाई ये सही फैसला है या गलत फैसला है, लेकिन इतना मजबूत कैंडिडेट भी कई लोग सतीश फागना को नहीं मान रहे हैं, लेकिन वह जनता के बीच में रहने वाला व्यक्ति है, जनता के बीच में काम करता रहा है, पार्षद होने के कारण भी उनकी जनता के बीच में पैठ है, लेकिन बावजूद इसके लोग उनको बहुत मजबूत कैंडिडेट नहीं मान रहे हैं। तो क्या नगेंद्र भड़ाना यदि नामांकन वापस नहीं लेते हैं या भाजपा हाई कमान उन पर दबाव डालकर उनका नामांकन वापस नहीं करा पाता है, तो क्या नगेंद्र भड़ाना फागना के लिए मुसीबत बन सकते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि हर सीट पर कश्म कश्मकश जारी है और विद्रोही उम्मीदवारों ने भाजपा हाईकमान और कांग्रेस हाईकमान के नाक में दम कर रखा है। अब देखना ये है कि ये दोनों पार्टियों के आला कमान विद्रोही उम्मीदवारों को बिठाने में कामयाब होते हैं या नहीं। यदि वो बिठाने में कामयाब हो जाते हैं तो उनके उम्मीदवारों को जीतने में आसानी हो सकती है, और यदि विद्रोही उम्मीदवार चाहे वो कांग्रेस के हैं चाहे भाजपा के हैं नहीं बैठ पाए और वो जमकर चुनाव लड़े तो अधिकृत उम्मीदवारों को, चाहे वो कांग्रेस के हैं चाहे भाजपा के हैं, जीत से मतलब उनकी जीत खतरे में पड़ सकती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मुद्दा कि विद्रोही उम्मीदवारों को आला कमान किस तरीके से मनाएगा, वो मानेंगे भी या नहीं मानेंगे। मान गए तो अच्छी बात है और नहीं माने तो वो पार्टी के लिए कितना खतरा बनेंगे। देखते रहिए Desh Rojana. जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।